सभी लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल easyNEET पे। आज हम एनवायरमेंटल इश्यूज़ का सेकंड लेक्चर करेंगे और बेसिकली ये हमारा लास्ट लेक्चर भी होगा, ठीक है। एक और लेक्चर इसके बाद आएगा, यानी कि थर्ड लेक्चर इसी चैप्टर के ऊपर। उसमें मैं पहले पोर्शन में, यानी कि वीडियो के स्टार्टिंग में आपको डेट्स जितना भी सारा कुछ है एनसीईआरटी के अंदर और एनसीईआरटी से बाहर एक दो डेट्स और है, उनको मैं करवा दूंगा। उसके बाद वीडियो को आप चाहो तो देख सकते हो उस वीडियो को, और नहीं भी देख सकते हो क्योंकि वो आउट ऑफ एनसीईआरटी होगा, ठीक है। आउट ऑफ एनसीईआरटी का मतलब जो जो चीज़ें out of NCERT previous year में इस चैप्टर से आया है उन सारी चीज़ों को रिलेट करके मैं एक थ्योरी मैंने बनाया है, ऐसा कह सकता हूँ। उसमें स्टोन लेप्रोसी के बारे में है, एसिड रेन के बारे में है, काइटर प्रोटोकॉल के बारे में है, भोपाल ट्रेजेडी के बारे में है, ठीक है। कुछ कुछ चीज़ें वहाँ पर जो हिस्ट्री में हुआ है उन चीज़ों के बारे में मैं डिस्कशन वहाँ पर करूँगा। तो फिलहाल इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ध्यान से करेंगे, करीब करीब 50 पेज का ये हमारा आज का पीपीटी जो है, है। तो अपने साथ पानी का बोतल लेकर बैठना, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। पहले तो देख ही लो क्या सिचुएशन क्या है हमारा, ठीक है। सिचुएशन है ये, ऐसा अगर निकलता रहा ना तो हम किस दिन हम कहीं हम कहाँ निकल जाएंगे ये किसी को नहीं पता चलेगा, अगर ऐसा निकलता रहा, ठीक है। समझ ही गए होगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो चलो देखते हैं आज हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे। वाटर पोल्यूशन से, water pollution and its control. पहले तो आते हैं domestic sewage and industrial effluents के ऊपर। एफ्लुएंट्स क्या है, स्वेज ट्रीटमेंट कैसे होता है, मैंने ये सब आपको माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर में पढ़ा दिया है, ठीक है। I think आपको याद होगा अगर आपने रिवीजन किया होगा तो। इम्प्योरिटीज़ 0.1%, इम्प्योरिटीज़ 0.1%, ये मैंने क्यों लिखा है? अगर किसी भी पानी में 0.1% इम्प्योरिटीज़ है तो वो इम्प्योर वाटर होगा, ठीक है। अगर मान लो हमारे पास 100 ग्राम पानी है, ठीक है, 100 ग्राम हमारे पास पानी है, उसमें अगर 0.1 ग्राम अगर इम्प्योर इम्प्योरिटीज़ मिला हुआ है उसमें, तो वो इम्प्योर वाटर कहलाएगा और उसे हम पी भी नहीं सकते, ठीक है। जो पानी हम पियेंगे उसको पूरी तरह से साफ होना पड़ेगा, ठीक है। चलो क्या क्या इम्प्योरिटीज़ हो सकते हैं उसमें, हो सकते हैं सस्पेंडेड सॉलिड, कोई भी सॉलिड चीज़ें हो सकती हैं, ये क्या हो गया, रुक जाओ, हम्म, कोई भी सॉलिड चीज़ें हो सकती हैं, कोलोइडियल मटेरियल्स हो सकते हैं जो कि कोलोइड होते हैं, और डिजोल्व मटेरियल्स भी हो सकते हैं। डिजोल्व मटेरियल्स के अंदर क्या क्या आ गया आएगा, डिजोल्व मटेरियल्स क्या आएगा, हेवी मेटल्स आ सकता है, ठीक है, हेवी मेटल्स हो गया, न्यूट्रिएंट्स हो गया, अमोनिया हो गया, डीडीटी हो गया। यानी कि अगर आप डीडीटी अगर मान लो कोई भी अगर आपके फील्ड है, क्रॉप फील्ड, उसमें कोई फार्मर डीडीटी यूज़ किया, ठीक है, सारा डीडीटी तो यूज़ नहीं होगा, कुछ कुछ मिट्टी में रह भी जाएगा। बारिश हुआ, वो बारिश के पानी के साथ बह के आसपास के किसी पॉन्ड में जाकर गिरा, ठीक है, तो पॉन्ड में क्या हुआ, डीडीटी मिल गया, उसका न्यूट्रिएंट भी बढ़ जाएगा, न्यूट्रिएंट परसेंटेज जो है वो भी बढ़ जाएगा, और पानी इम्प्योर भी हो गया, ठीक है, ऐसा होता है। उसके बाद भी, उसके अलावा भी अमोनिया आएगा, फॉस्फेट आएगा, सोडियम आएगा, कैल्शियम आएगा, ये सारा कुछ आएगा, ठीक है, और कुछ भी आ सकता है। उसके बाद आते हैं कोलोइडियल मटेरियल में। सबसे पहले तो आते हैं ये फिकल मैटर, बहुत ही प्रॉब्लमेटिक चीज़ है एक फिकल मैटर। हर किसी के, हर किसी इंसान के शरीर में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होता है, ठीक है। कोई भी इंसान, कोई भी इंसान प्रॉपर हेल्दी नहीं होता। क्यों बता रहा हूँ? हेल्दी को, हेल्दी, एक हेल्दी पर्सन आप किसे कहेंगे? उसे सिर्फ डिजीज़ फ्री होना ही ज़रूरी नहीं है, डिजीज़ फ्री तो होना ही होगा, उसके साथ उसके अंदर इमोशनल बिहेवियरल जो चीज़ें हैं वो कैसे किसी चीज सिचुएशन में कैसे वो रिएक्ट करता है, उसका इमोशनली वो सही है कि ना, इन सारी चीज़ों को मिलाकर एक प्रॉपर हेल्दी पर्सन बनता है। अगर डिजीज़ के बारे में ही मैं सिर्फ बात करूँ तो डिजीज़ हो सकते हैं। अब मान लो किसी का है ग्लूकोज लेवल थोड़ा सा जो नेचुरल होता है उससे एक परसेंट ज़्यादा है, वो तो हेल्दी नहीं रहा। हेल्दी किसे कहेंगे? जिसका सारा कुछ प्रॉपर रहेगा। अगर किसी इंसान का कोई भी चीज़ अगर थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा तो उसे तो हम हेल्दी नहीं बोलेंगे। ऐसे होता है, ठीक है। हर एक इंसान के शरीर में हो सकता है कुछ ना कुछ डिजीज़ हो, ना भी हो, ना भी हो सकते हैं, लेकिन हमको तो मान के चलना पड़ेगा ना कि वो उसके अंदर डिजीज़ है, नहीं तो फिकल मैटर अगर जाएगा भी तो उससे क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हर इंसान के शरीर में होता है। वो जो डिजीज़ है वो पानी के साथ मिल गया, उसका जो बैक्टीरिया है, वायरस है, जो भी है, वो पानी के साथ मिल गया। अगर वो पानी आप पी जाओगे तो डिजीज़ भी, डिजीज़ का जो वायरस बैक्टीरिया है वो भी आपके शरीर के अंदर चला गया। वो डिजीज़ आपको भी हो जाएगा, फिर आपको भी हॉस्पिटल के चक्कर कटने पड़ेंगे।
है कि नहीं? पानी भी इम्प्योर हो गया। अब समझ रहे हो मैं क्या बता रहा हूँ? जो चीज़ें हैं ध्यान से पढ़ेंगे, क्योंकि आज जो है ना समझने का चीज़ें ज़्यादा है, तो अगर मैं स्ट्रेट कट सिर्फ रीडिंग पढ़ के चला जाऊंगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। इसीलिए मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, एक चीज़ों को बार बार घुमा फिरा कर बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि आपके माथे दिमाग पे वो बैठ जाए। उसके बाद आता है सस्पेंडेड सॉलिड। सस्पेंडेड सॉलिड में जो जो अगर कोई मान लो रिवर है, पानी बहुत दूर से बह के आ रहा है, सैंड होगा, स्लीट होगा, क्ले होगा, सारा कुछ जो होता है वो तो नेचुरली होगा, उसमें तो कुछ किया नहीं जा सकता, ठीक है। उसको उसको आप कोई भी अगर क्ले क्ले वाटर को अगर आप रख दोगे तो कुछ देर बाद देखोगे वो स्टील वाटर ऊपर तैर रहा है और क्ले नीचे बैठ गया है, ठीक है। ऐसे आपको ये एक्सपेरिमेंट आप घर पे करके भी देख सकते हो, ठीक है। और उसमें भी एक मज़ेदार चीज़ वो होता है, जो बड़े-बड़े जो तुलना में या कंपैरिजन में जो बड़े होते हैं, बड़े जो चीज़ होते हैं वो सबसे नीचे में रहता है, उससे ऊपर हल्के चीज़, उससे ऊपर उस उससे भी हल्के चीज़, एकदम यानी कि बड़े दाने से छोटे दाने तक, नीचे से ऊपर तक रहता है, ठीक है। आप किसी भी कोई भी वाटर लेना, किसी भी कांच के बीकर में लेना, अगर आपके पास कांच के बीकर हो, बाउल, ग्लास हो, ग्लास में भी हो जाएगा। पानी के साथ मिट्टी को ऐड करना, आ, कुछ देर उसको रख देना, फिर देख, ये आप एक्सपेरिमेंट घर पे भी कर सकते हो ऐसे, ठीक है। चलो ये तो समझ में आया। आप जो डोमेस्टिक सोएज सोएज जो होते हैं, डोमेस्टिक सोएज जो होते हैं वो प्राइमरीली क्या रहते हैं, उसमें कंटेंट होता है बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर। ज़्यादातर देखने को मिलता है अगर कोई डोमेस्टिक सोएज है या वेस्ट है, सीधा कहता है डोमेस्टिक वेस्ट है, कोई घर, घर का घर का कोई वेस्ट है, तो उसमें ज़्यादातर क्या रहता है, बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर। आसान बात है, कॉमनली अगर आप सोचो ना, दिमाग से सोचो, आपके घर में से क्या क्या वेस्ट निकल सकते हैं। आपके घर में से आपने खाना बनाया, खाने का टुकड़ा निकल सकता है, साग सब्जी जो आपने खाया है, छीला है, आलू को छीला है, उसका रह सकता है। अगर आपने क्यूकम्बर को आपने अगर खाया है, यानी कि जिसे हम बंगाली में सोसा कहते हैं, सोसा, वो खाया, तो अगर आप उसको छीलोगे तो उसका जो छिलका है वो निकल सकता है। और क्या निकल सकते हैं, ये सब निकले निकल एक घर से और क्या भी निकल सकता है, ठीक है। इससे अलावा क्या निकल सकता है, तो ये सारा कुछ बायोडिग्रेडेबल के अंदर, इन ऑर्गेनिक के अंदर आएगा। हाँ, वो अलग बात है कि प्लास्टिक निकला, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा है, एक वर्ड यूज़ किया गया प्राइमरली।
और है प्राइमरी, यानी कि आमतौर पर बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर निकलता है, ठीक है। जो वर्ड है ना प्राइमरीली, इसको पर गौर करना। अगर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में अगर चेंज हो गया ना वर्ड, तो फिर वो स्टेटमेंट फिर गलत हो जाएगा, ठीक है, और आपके क्वेश्चन भी हो सकता है गलत हो जाए, गौर करना। ये देखो एनसीईआरटी पे ये एक है, ये इम्प्योर वाटर का, ये क्या होगा, रुक जाओ, हम्म, ये इम्प्योर वाटर का बारे में दिया गया है। मान लो ये पानी है और इसमें से सिर्फ ये 0.1% इम्प्योरिटीज़ है, तो ये जो पानी होगा ये पानी इम्प्योर वाटर हो जाएगा, पीने लायक नहीं है ये। और ये 99.9% शुद्ध पानी है, ठीक है, ऐसा दिखाया गया है एनसीईआरटी पे एक पिक्चर है। चलो ये तो लाइन मैंने बता दिया। अब आ जाते हैं बायोकेमिकल ऑक्सीजन, बायो, हाँ, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, जिसे हम कहते हैं बॉड। बॉड क्या है? बॉड, बॉड के द्वारा हम मेज़र कर सकते हैं क्या, कोई भी पानी में, कोई भी पानी में कितना बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर है। मान लो मेरे पास, मैंने, मैं किसी पॉन्ड के आसपास, मेरे घर, घर के पास की कोई एक पॉन्ड है, मैं वहाँ पर गया, ठीक है, जाके वहाँ से पानी लेकर आया और उसका मैंने बॉड चेक किया। बॉड चेक किया मतलब पानी के साथ मैंने क्या किया, पानी के मैंने चेक किया जब उस पानी में बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर कितना है। किसी भी पानी का जब आप चेक करोगे उसके अंदर बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर कितना है तो उसको क्या कहेंगे, बॉड कहेंगे, ठीक है, बॉड कहेंगे। अब डेफिनेशन को पढ़ो। It is possible to estimate the amount of biodegradable organic matter in sewage water by measuring BOD. समझा दिया मैंने, कोई भी पानी में कितना बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर है उस मेजरिंग को हम बॉड कहते हैं, ठीक है। चलो एक और बात यहाँ पर अब ये याद रखना, ये हम क्या मेजर कर सकते हैं, biodegradable organic matter, non biodegradable organic नहीं, बायोडिग्रेडेबल इनऑर्गेनिक नहीं, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में आ सकता है, ठीक है, बॉड के बारे में स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में आ सकता है। वो तब बायोडिग्रेडेबल को नॉन बायोडिग्रेडेबल कर देगा या फिर ऑर्गेनिक को इनऑर्गेनिक कर देगा, तब वो गलत हो जाएगा। क्या होता है, मेज़र क्या कर सकते हैं, बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर को हम मेज़र करते हैं बॉड में, ठीक है। चलो, और ये फुल फॉर्म भी याद रखना, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, ठीक है। चलो दूसरा बात, दूसरा बात क्या है, ये बॉड से रिलेटेड नहीं है, एक नॉर्मल चीज़ है, इसको हम कहते हैं Algal bloom. क्या कहते हैं, Algal bloom.
कोई भी पानी में अगर न्यूट्रिएंट ज़्यादा हो गया, मान लो सपोज एज्यूम करो एक पॉन्ड है, पॉन्ड में नेचुरली न्यूट्रिएंट जो है वो है अमाउंट है, मान लो नेचुरली उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, न्यूट्रल है वो, दस ग्राम मान लो न्यूट्रिएंट है, होता नहीं, मैंने सपोज किया दस ग्राम नहीं, मान लो दस के जी, टेन के जी जो है न्यूट्रिएंट है, ठीक है। अब उसमें डोमेस्टिक सोए जाके मिला, आसपास में जो क्रॉप फील्ड है उससे आकर जो उससे जो उससे निकला हुआ जो पानी है वो आकर मिला, किसी भी फैक्ट्री से आकर पानी मिला। देखा गया कुछ दिनों बाद जो न्यूट्रिएंट क्वालिटी, न्यूट्रिएंट अमाउंट है उस पॉन्ड का, पहले नेचुरली टेन के जी था, अब बढ़ के हुआ थर्टी के जी, ठीक है। अगर न्यूट्रिएंट बढ़ जाएगा, न्यूट्रिएंट के अंदर क्या आएगा, अगर घर से निकला हुआ पानी हो तो उसमें क्या आ जाएगा, डिटर्जेंट, डिटर्जेंट आ जाएगा। डिटर्जेंट में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, डिटर्जेंट आ जाएगा। अगर खेत से यानी क्रॉप फील्ड से आया पानी हो तो उसमें डीडीटी होगा, बहुत ही घातक न्यूट्रिएंट है वो मिला। क्या होगा, जो प्लांट्स होते हैं वहाँ पर, जो प्लांट्स होते हैं यानी कि फाइटोप्लैंक्टन के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, प्लांट्स मतलब फाइटोप्लैंक्टन की, और जो फ्री फ्लोटिंग करते हैं, तो उनके ग्रोथ को इंक्रीज करता है। क्या करता है, ग्रोथ को इंक्रीज करेगा। मान लो एक फाइटोप्लैंक्टन था जो दस दिन में बड़ा हो रहा था, ठीक है, एज्यूम करो, न्यूट्रिएंट ज़्यादा आ गया, अब वो थ्री टू फोर डेज के अंदर उतना साइज का हो जा रहा है जितना वो टेन डेज में हो रहा था। ग्रोथ इंक्रीज हो गया, ग्रोथ इंक्रीज हो गया तो एक टाइम क्या आएगा, पूरे जो पॉन्ड है पूरे पॉन्ड में वो फैल जाएगा, जो पानी है वो भी ख़राब हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। ऐसा बैड स्मेल वहाँ से आता है, आएगा कि आप उसके उस पॉन्ड के पास से आप जा भी कहीं पर नहीं पाओगे, ऐसा बैड स्मेल आता है वहाँ से। मैं आपको दिखाऊंगा अभी, टेंशन मतलब पिक्चर अभी दिखाऊंगा मैं। ये होता है Algal bloom. सीधे तौर पर आसपास के पानी पॉन्ड में आकर मिला, पॉन्ड का न्यूट्रिशन बढ़ गया, जो था पहले से नेचुरल से वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया। इसके, इसके वजह से जो फाइटोप्लैंक्टन था उसके ग्रोथ में इजाफा हुआ, इंक्रीज हुआ। उससे उस, उस चीज़ को, उस प्रोसेस को, उस सिचुएशन को जो भी कहो, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं Algal bloom, ठीक है, समझ गए। अभी अब मैं आपको कुछ देर बाद Eutrophication बताऊंगा। Eutrophication के साथ इस Algal bloom को कंफ्यूज मत होना, ठीक है। चलो ये देखो एनसीईआरटी पे ये एक जो है पिक्चर है, इसको अब देखो।
पिक्चर को सब याद रखो, यहाँ पर आता है क्या, कॉन्सेंट्रेशन, और यहाँ पर आता है डायरेक्शन ऑफ फ्लो, ठीक है। पिक्चर को याद रखना, पिक्चर हाँ प्रीवियस ईयर में आया है, ठीक है, ये पिक्चर प्रीवियस ईयर में आया है। जो नीचे से ऊपर जाएगा वो होता है डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन, क्या, डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन। ऊपर से जो नीचे आएगा वो क्या होता है, वो होता है बॉड, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, ठीक है। ऊपर जाएगा तो डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन, नीचे आएगा तो बीओडी, ठीक है। यहाँ इधर होता है कॉन्सेंट्रेशन, इधर होता है क्या, डायरेक्शन ऑफ फ्लो, ठीक है। चलो अब आ जाते हैं किसमें, इचोरोनिया, इचोरोनिया में, ठीक है। वो मैं प्रोनाउंस नहीं कर पाऊंगा तो छोड़ दो, या फिर उसे हम कह सकते हैं वाटर हाइसिंथ, ठीक है। क्या कह सकते हैं, वाटर हाइसिंथ। ये तो आपने डेफिनेटली देखा ही होगा, सबने देखा होगा ये। चलो एक जो है ना बहुत फनी चीज़ है, सुनो ध्यान से क्यों ये फनी है। जिस चीज़ को हम आज इतना परेशान हैं, जिस चीज़ को लेकर, उसी चीज़ को एक दिन हमने ले आए थे, इंडिया में हम ले आए थे। किसके वजह से? उसके फ्लावर के वजह से। सुंदर कलर का वो एक फ्लावर होता है, फ्लावर भी मैं दिखाऊंगा, फ्लावर होता है उसके वजह से। और उसी सुंदर चीज़ को लेकर आज हम परेशान हैं, इतना परेशान क्योंकि उससे जितना स्पीड से हम उसे मारेंगे, यानी कि मान लो हर्बिसाइड पेस्टिसाइड स्प्रे कर दिया, उससे भी ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करता है। अगर किसी एक रिवर या पॉन्ड में अगर वाटर हाइसिंथ हो गया तो उस पॉन्ड को माने बचाना लगभग इम्पॉसिबल हो जाता है, लगभग इम्पॉसिबल हो जाता है। और ये क्यों होता है? ज़्यादातर Eutrophication के लिए। अगर न्यूट्रिएंट क्वालिटी अगर बढ़ जाएगा तो वाटर हायासिंथ भी तेज़ी से ग्रो करने लगेगा। एक तो उसमें तेज़ी है ही ग्रो करने की, उससे ऊपर अगर Eutrophication हो गया यानी कि न्यूट्रिएंट क्वालिटी पानी का बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो और तेज़ी से ग्रो करने लगता है। इससे होता क्या, पॉन्ड में या रिवर में पूरी जगह वो फैल गया, फैल गया, फैल के क्या हुआ, जो पानी आने का, अगर मान लो रिवर, रिवर में जो डैम है, डैम के आसपास अगर कहीं डैम पे अगर आप गए होगे तो आप देख सकोगे, डैम का जो गेट है ना, गेट अगर बंद रहेगा ना तो क्या होता है कि वहाँ पर जो है आपको वाटर हाइसिंथ देखने को मिलता है। अगर वो बहुत ज़्यादा देर अगर कोई भी रास्ता अगर बहुत दिनों तक अगर बंद रहा और वहाँ पर अगर वाटर हाइसिंथ हो गया तो उस रास्ते को परमानेंटली ब्लॉक ही कर देगा वाटर हाइसिंथ, वहाँ से पानी ही नहीं निकलेगा।
और ये इतना डेंजरस है, क्या करते हैं, वाटर हाइसिंथ जिस पानी में हो जाता है उसमें जो डिजोल्व ऑक्सीजन होता है ना, ये उसे सोख लेता है, ड्रेन कर लेता है वहाँ से, पानी से। क्या करता है, वाटर हाइसिंथ जिस भी पानी में हो जाता है वहाँ से वो ऑक्सीजन को ड्रेन करता है, यानी कि सोख लेता है ऑक्सीजन को। पानी में ऑक्सीजन लेवल कम हो गया, जो मछली है पानी में, फिशेस है और भी चीज़ें हैं जो पानी में से ऑक्सीजन ले रहा है, उनका डेथ हो जाएगा। कितना प्रॉब्लमेटिक है ये सोच सकते हो। इसे world world's most problematic weed कहते हैं। क्या वीड? एक चीज़ में ध्यान करना, मैंने यहाँ पर क्या टर्म यूज़ किया, वीड, नॉट प्लांट, ऐसा कुछ भी नहीं। एक और बात इसके बारे में याद रखना, इसके जो रूट होते हैं ना, यानी कि वाटर हाइसिंथ का जो रूट होते हैं, रूट में, रूट की एंड में हर प्लांट का जो भी टेरेस्ट्रियल प्लांट जो होते हैं उनका रूट के एंड में रूट कैप रहता है, लेकिन वाटर हाइसिंथ का रूट के एंड में रूट कैप नहीं रहता, ठीक है। ये एक इसका जो है प्रॉपर्टी है, कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर है, जो भी कहो, ये एक है, ठीक है। रूट के एंड में रूट कैप नहीं होता, सिर्फ इसका ही नहीं, इसके जैसा पिस्टिया है, पिस्टिया एंड वाटर हाइसिंथ का रूट के नीचे रूट कैप नहीं होता, ठीक है। क्योंकि रूट कैप क्यों होता है, लॉजिक समझ लो। कोई भी पत्थर थोड़ा कंकड़ आ गया, पत्थर आ गया, उसको तोड़ने में ताकि रूट को कोई भी नुकसान ना पहुंचे, इसीलिए उसके एंड में रूट कैप होता है। लेकिन पानी में तो वो सब नहीं होगा, इसीलिए उसमें रूट कैप नहीं होता, ठीक है। सिंपल लॉजिक है ये। चलो अब देखो पॉइंट मैंने आपको बता दिया क्या क्या है क्या नहीं है, ठीक है। अब देखो ब्यूटीफुल मार्व कलर्ड फ्लावर्स, किसके वजह से इसको यहाँ पर लाया गया? सॉरी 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 सॉरी, चलो ब्यूटीफुल मार्व कलर्ड फ्लावर्स, इसके वजह से इसको इंडिया में लाया गया। Introduced in India for its lovely flowers. और लवली फ्लावर्स कैसे थे? मार्व कलर्ड फ्लावर्स, ठीक है, इसको हम लवली फ्लावर कहते हैं, कह रहे कह रहे हैं यार कि ब्लॉक्स आवर वाटरवेज, अगर कहीं कोई भी वाटरवेज में अगर ये हो गया तो ये उसे ब्लॉक कर देगा, परमानेंटली ब्लॉक कर देगा, पानी वहाँ से निकलेगा ही नहीं, ऐसे ब्लॉक करता है, ठीक है। Grow faster, grow faster than our ability to remove them, हमारा उनको रिमूव करने का जो एबिलिटी है उससे भी ज़्यादा तेज़ी से वो ग्रो करता है। अगर मान लो एक मिनट के अंदर मैं दो वाटर हाइसिंथ को मार सकता हूँ, तो एक मिनट के अंदर फाइव टाइम्स वो ग्रो कर रहा है, फाइव टाइम्स नहीं, फाइव में ग्रो कर रहा है, तो मैं दो को मार भी दूंगा वो तो फाइव और ग्रो हो जाएगा, प्लस थ्री में ग्रो हो रहे हो, एज्यूम करो सिर्फ, ऐसा होता नहीं है असल में, एज्यूम करो ग्रो हो रहा है, कैसे होगा? वर्ल्ड्स मोस्ट प्रॉब्लमेटिक वीड, इसे आप याद रखना, जिस चीज़ को हम आगाछा कहते हैं बंगाली में, पौरगाछा आगाछा जो भी कहो, जिसको कहते हैं वीड कहते हैं, ठीक है। यानी कि अनडिजायरेबल प्लांट जो होते हैं उनको हम वीड कहते हैं, ये समझो, जो अनडिजायरेबल होते हैं, अनडिजायरेबल, उनको नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, मैंने यहाँ उनको हम डिज़ायर ही नहीं करते हैं, ठीक है। उनका अनडिजायरेबल जो प्लांट होते हैं उनको हम वीड कहते हैं। मोस्ट प्रॉब्लमेटिक वीड वर्ल्ड का। और क्या कहते हैं उसको हम कहते हैं टेरर ऑफ बंगाल, ये एक नाम है, स्पेशल नेम है, मैं भी वेस्ट बंगाल से हूँ, इसे हम कहते हैं टेरर ऑफ बंगाल, ठीक है। अच्छा, और क्या होता है? Grow abundantly in eutrophic, eutrophic water bodies. Eutrophic water bodies में ये ज़्यादातर ग्रो होते हैं, नॉर्मल में भी ग्रो हो सकते हैं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट उस पानी में करते हैं जो यूट्रोफिक हो, यानी कि उसमें जो है न्यूट्रिएंट क्वांटिटी बहुत ज़्यादा हो जाए नॉर्मल से, वहाँ पर वो ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करेंगे और ऑब्वियसली तेज़ी से ग्रो करेंगे तो प्रॉब्लम भी ज़्यादा क्रिएट करेंगे। समझ गए इसका सारा फंक्शन जो है समझ गए। और एक बात यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, जो रूट कैप होते हैं वो नहीं होते। इसके साथ एक और होते हैं पिस्टिया में भी रूट कैप नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। चलो ये देखो फ्लावर का कलर देख सकते हो, ये देखो देखने में सुंदर है, लेकिन मुझे ऐसा कुछ खास नहीं लगा देखने में। आपको क्या लग रहा है कमेंट में बताना, क्या आपको खास लग रहा है कि इसके वजह से इसको इंडिया में लाना ज़रूरी था? क्या आपको ऐसा लग रहा है इसको देखकर? मुझे तो नहीं लग रहा। जो भी हो, अब क्या कहा जाए, आ गया है एक बार तब कुछ नहीं किया जा सकता। देखो देख लो, वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक वीड है ये, तो देखना तो बनता है ना इसे। <laughs> चलो ये देखो, ये पूरा पॉन्ड है, ये जो पूरा देख रहे हो ये पूरा पॉन्ड है। स्क्रीन को क्या हो गया, ये जो देख रहे हो ये पूरा पॉन्ड है, पूरा पॉन्ड है ये। लेकिन आपको पानी कितने में दिख रहा है? पानी, पानी सिर्फ देखो आपको यहीं पर दिखेगा। ये जगह जो है ना ये पूरा ब्लॉक हो चुका होगा, ये थोड़ा सा भी अगर ये ढीला है इसका, लेकिन ये जो जगह है ना ये दूर का जगह है, पूरा ब्लॉक हो चुका होगा अभी, जो पिक्चर में देखने से जैसा लग रहा है, ठीक है। ये है Eutrophication, Eutrophication का नतीजा, इतना तेज़ी से ये ग्रो हो रहा है। अब कितने, कितना को आप मारोगे, अगर आप, और अगर आप नहीं भी मारोगे तो फिर तो मैंने कुछ कहने का ही नहीं है, क्या होगा, ऊपर वाला ही मालिक है तब उस पॉन्ड का, ऐसा बात है, ठीक है। चलो हेवी मेटल्स, हेवी मेटल्स के बारे में मैंने बताया था, इम्प्योर वाटर में हेवी मेटल्स भी आता है, डिजोल्व मटेरियल्स कैटेगरी के अंदर हेवी मेटल्स भी आएगा, ठीक है। आ, तो हेवी मेटल्स हम किन को कहेंगे? जिसका डेंसिटी, जिस, जिन सब मेटल्स का डेंसिटी 5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब से ज़्यादा होता है उनको हम हेवी मेटल्स कहेंगे। कितने से ज़्यादा? 5 ग्राम सेंटी पर सेंटीमीटर क्यूब से ज़्यादा। और उनका एग्जाम्पल्स क्या है? मरकरी है, कैडमियम है, कॉपर है, लेड है, ये सारे हैं, ठीक है। एक बार पढ़ लो। Defined as elements with density greater than 5 gram per centimeter cube such as mercury, cadmium, copper, lead, etcetera, ठीक है। इनको हम हेवी मेटल्स कहते हैं जिनका density greater than 5 centimetre, 5 gram per centimetre cube होता है। अब आ जाते हैं biomagnification में, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है, ठीक। इसको मत देखो, पहले मैं समझाता हूँ, ठीक है, समझो पहले फिर देखना। biomagnification क्या है। पहले तो एक बात अपने दिमाग पे सेट कर लो कि जो biomagnification होगा वो किस में देखा जाएगा, एक्वाटिक फूड चेन में। अब फूड चेन तो पता होगा सबको, पता होना चाहिए। एक्वाटिक फूड चेन में देखने को मिलेगा, ठीक है, चलो अच्छी बात है। अब biomagnification का रॉ मटेरियल पता है क्या है? biomagnification का रॉ मटेरियल है डीडीटी एंड मरकरी। आप बोलोगे भैया अभी तो हमने बताया कि ये जो है देखने को मिलता है एक्वाटिक फूड चेन में, वहाँ पर डीडीटी कैसे आ जाएगा? अच्छा क्वेश्चन है। मान लो किसी पॉन्ड के आसपास कोई क्रॉप फील्ड है, कोई फार्मर है उस क्रॉप फील्ड का, उसने अच्छे से डीडीटी दिया अपने क्रॉप फील्ड में, ठीक है, और उसका कोई दोष नहीं है क्योंकि ज़्यादा होता है, क्रॉप्स भी ज़्यादा होते हैं, ठीक है, सारा डीडीटी तो काम में नहीं आएगा, कुछ डीडीटी ऐसा होगा जो अपर जो सॉइल का है सरफेस एरिया में रह जाएगा। क्या होता है जब बारिश होता है तो वो बारिश के पानी के साथ धुल कर आसपास के जो पॉन्ड है उसमें चला गया, पास का पॉन्ड में चला गया, डीडीटी वहाँ पर चला गया पानी के साथ, वो डिसॉल्व हो गया, हो गया, यानी कि एक्वाटिक फूड चेन में अभी डीडीटी का एंट्री हो गया, पानी के साथ वो डिसॉल्व हो गया। पानी में क्या है, फाइटोप्लैंक्टन है, फाइटोप्लैंक्टन को प्लैंक्टन ने उसको लिया, फाइटोप्लैंक्टन के अंदर उस चला गया, क्या चला गया, डीडीटी फाइटोप्लैंक्टन के अंदर चला गया। मान लो एक फाइटोप्लैंक्टन के अंदर एक डीडीटी का मॉलिक्यूल गया, या मान लो आप सिर्फ एक मॉलिक्यूल डीडीटी गया, ठीक है, एक फाइटोप्लैंक्टन के अंदर।
अब जू प्लैंकटन की बारी। जू प्लैंकटन क्या करता है? फाइटोप्लैंक्टन को खाता है। जू प्लैंकटन फाइटोप्लैंक्टन को खाता है, ठीक है। जू प्लैंकटन आया, एक फाइटोप्लैंक्टन के अंदर एक मॉलिक्यूल डीडीटी था। देखा गया एक जू प्लैंकटन पांच फाइटोप्लैंक्टन को खा रहा है। क्या? एक जू प्लैंकटन पांच फाइटोप्लैंक्टन को खा रहा है। अगर पांच फाइटोप्लैंक्टन को खाएगा तो एक जू प्लैंकटन ने कितना डीडीटी खाया मॉलिक्यूल? फाइव मॉलिक्यूल डीडीटी खाया। देखा गया एक जू प्लैंक फाइटोप्लैंक्टन के अंदर एक मॉलिक्यूल डीडीटी था, जब वो अपर लेवल ट्रॉपिक लेवल पे गया, यानी कि जू प्लैंकटन में जब वो गया, उसमें एक जू प्लैंकटन के अंदर और उस लेवल हो गया फाइव मॉलिक्यूल डीडीटी। क्या देखा गया? एक जू प्लैंकटन के अंदर फाइव मॉलिक्यूल डीडीटी रह गया। देख रहे हो कैसे बढ़ रहे हैं। पहले तो एक मॉलिक्यूल था फाइटोप्लैंक्टन के अंदर, जब जू प्लैंकटन में गया वो फाइव मॉलिक्यूल हो गया। अब क्या हुआ, जू प्लैंकटन को ने जू प्लैंकटन को किसी छोटी मछली ने खा लिया। मान लो एक छोटी मछली ने दस जू प्लैंकटन को खाया, एक छोटे मछली ने दस जू प्लैंकटन को खाया, यानी कि उस छोटे मछली के शरीर में कितना आप डीडीटी होगा? दस इंटू पाँच। एक जू प्लैंकटन के अंदर फाइव मॉलिक्यूल डीडीटी होते हैं, दस जू प्लैंकटन के अंदर फिफ्टी मॉलिक्यूल डीडीटी होंगे। आप उस छोटी मछली के शरीर के अंदर फिफ्टी मॉलिक्यूल्स ऑफ डीडीटी है, देख सकते हो कहाँ एक था फाइटोप्लैंक्टन में, अब कहाँ पचास हो गया, हो गया ये। चलो अब उस छोटी मछली को किसी बड़ी मछली ने खा लिया। मान लो एक बड़ी मछली थी, उसने और दस छोटी मछली को खा लिया। एक छोटी मछली के अंदर fifty phytoplankton fifty molecules of DDT थे। अब उसने दस को, बड़ी मछली ने दस छोटी मछली को खा लिया, यानी कि उसके अंदर five hundred molecules of DDT हो गया। समझ पा रहे हो कैसे बढ़ रहा है? जू प्लैंकटन फाइटोप्लैंक्टन में एक फाइटोप्लैंक्टन के अंदर एक मॉलिक्यूल डीडीटी था, बड़ी मछली के अंदर एक बड़ी मछली के अंदर 500 मॉलिक्यूल ऑफ डीडीटी हो गया। ऐसे बढ़ रहा है। अब एक सीगल आया, ठीक है, उसने भी दस बड़ी मछली उसने भी खा लिया। एज्यूम करो सारा कुछ तो एजम्पशन से ही चल रहा है, लेकिन ऐसे बढ़ता है ऊपर तक। दस दस बड़ी मछली को उसने भी खा लिया एक सीगल ने। एक बड़ी मछली के अंदर 500 मॉलिक्यूल्स ऑफ डीडीटी थे, दस को एक सीगल ने दस बड़ी मछली को खा लिया तो फिर सीगल के अंदर क्या हो गया? Five thousand molecule of DDT. Phytoplankton में एक फाइटोप्लैंक्टन के अंदर कहाँ एक डीडीटी मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल डीडीटी था और कहाँ एक सीगल के शरीर के अंदर five thousand molecule of DDT है। ऐसे बढ़ रहा है। अब ऐसा तो नहीं कि एक जो है मछली को, बड़ी मछली को या छोटी मछली को किसी सीगल नहीं खाया, ऐसा भी हो सकता है कि किसी बड़ी मछ-, बड़ी मछली को या छोटी मछली को इंसान ने भी खा लिया, उसके शरीर के अंदर भी डीडीटी आ जाएगा। समझे? जो लोअर ट्रॉफिक लेवल से हायर ट्रॉफिक लेवल तक जैसे जैसे डीडीटी बढ़ता है जाता है यार कि जाता है, ऐसे ऐसे डीडीटी का अमाउंट बढ़ता जाता है। इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं biomagnification. समझ गए? एक्वाटिक फूड चेन में ये देखने को मिलता है, ठीक है। क्या क्या हो सकता है? क्या सिर्फ डीडीटी होगा? नहीं, सिर्फ डीडीटी होगा ऐसा कोई बात नहीं, मरकरी भी हो सकता है और कुछ भी हो सकता है, ठीक है। चलो आप देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। पहले तो ये एक्वाटिक फूड चेन में दिखेगा, कोई डाउट नहीं है इसमें। आप पॉइंट्स को देखो। पहला point, it refers to measure in concentration of the toxicant at successive trophic level. कितना टॉक्सिकेंट है एक ट्रॉफिक लेवल में, मान यानी कि हर एक ट्रॉफिक लेवल में कितना जो है टॉक्सिकेंट है वो इंक्रीज होता है। इंक्रीज दी रेफ, सॉरी थोड़ा गल-, गलती हो गया। क्या रेफर करता है? हर एक ट्रॉफिक लेवल में कैसा कैसे टॉक्सिकेंट का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है, इसको ये रेफर करता है biomagnification. एक से पाँच हुआ, पाँच से पचास हुआ, पचास से फाइव हंड्रेड हुआ, फाइव हंड्रेड से फाइव थाउजेंड हुआ, कैसे कैसे बढ़ रहा है इसको हम कहते हैं कॉन्सेंट्रेशन ही तो बढ़ रहा है ना, तो इसको कहते हैं हम biomagnification. ये, ये biomagnification, biomagnification का अर्थ ये है, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है? It happens because, क्यों होता है ये? A toxic substance accumulated by an organism can not be metabolized, can not be metabolized और एक्सक्रीटेड और excreted and is thus passed on to the next higher trophic level. ये जो टॉक्सिकेंट है किसी ऑर्गेनिज्म में, ऑर्गेनिज्म इसको खा लिया तो ये टॉक्सिकेंट मेटाबोलाइज नहीं है उसका होगा, उसके शरीर के अंदर ये टॉक्सिक मेटाबोलाइज यानी कि मेटाबॉलिक पाथवे में मेटाबॉलिक मेटाबॉलिज्म नहीं होगा इसका, ठीक है। ये रह जाएगा उसके शरीर में, ये जम के रह जाएगा और धीरे धीरे उसके शरीर में इसका कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता रहेगा। अगर ज़्यादा बढ़ गया, बहुत ही ज़्यादा लेवल में बढ़ गया, तो उस जो ऑर्गेनिज्म का डेथ भी हो सकता है, ठीक है।
उसके बारे में बाद में जाएंगे। मेटाबॉलिज्म नहीं होता, उसके शरीर में ये जमता रहता है। उससे हायर ट्रॉफिक लेवल का अगर कोई भी ऑर्गेनिज्म उसको खा लेता है तो ये इसका शरीर के अंदर जो जो भी कॉन्सेंट्रेशन में वो टॉक्सिकेंट था उसके शरीर में चला जाएगा। ऐसे ऐसे ये बढ़ता रहेगा ऊपर तक, ठीक है। चलो इसके नीचे है क्या? नहीं, इसके नीचे नहीं है। चलो ये देखो एनसीईआरटी का मैं यहाँ पर ये पीडीएफ लेकर, पीडीएफ नहीं मतलब पिक्चर को लेकर आया हूँ। देखो मैंने तो पाँच पाँच का एग्जाम्पल लेकर, मैंने एजम्पशन लेकर बताया था, लेकिन यहाँ पर जो एनसीईआरटी में जो है ना, ये जो वैल्यू आप लोग याद कर लेना, ठीक है। देखो वाटर में कितना डीडीटी है? Zero point zero zero three PPB. PPB का मतलब क्या है? पार्ट्स पर बिलियन। क्या? पार्ट्स पर बिलियन। और यहाँ पीपीएम है, पीपीएम का मतलब क्या है? Parts per million, parts per million and parts per billion, ठीक है, याद रहेगा, लिख लेना। वाटर में zero point zero zero three PPB DDT है, हो गया। अब जू प्लैंकटन की बारी। जू प्लैंकटन में कितना आया? Zero point zero four PPM, देख रहे हो वहाँ पर कितना था वाटर में? Zero point zero zero three PPB, यहाँ पर बढ़ के कितना हो गया? Zero point zero four PPM बढ़ गया, जू प्लैंकटन में बढ़ गया। अब ये देखो जब स्मॉल फिश की बारी आई तो स्मॉल फिश में कितना हुआ? 0.5 ppm और बढ़ गया, 0.04 ppm से 0.5 ppm हो गया। कितने डेंजरस है देख रहे हो। अब देखो लार्ज फिश में क्या हुआ, वो लार्ज फिश में हुआ 2 ppm, 0.5 ppm से बढ़कर अब हो गया 2 ppm। इससे भी ज़्यादा सीगल जो हुआ उसमें क्या हुआ? 25 ppm। क्यों हुआ, क्यों हुआ? अभी ये आएगा क्यों हुआ। यहाँ पर ही देख लो, इस एग्जाम्पल के ही देख लो, सीगल और लार्ज फिश का एग्जाम्पल को देख लो, ठीक है। मैं यहीं से समझा दे रहा हूँ, बाकी स्टेप तो आपको खुद से ही समझ आ जाएगा। एक लार्ज फिश है ये, इस लार्ज फिश के शरीर के अंदर डीडीटी कितना है? 2 ppm। कितना? 2 ppm। समझ में आ रहा है। अब यहाँ पर एक सीगल है, क्या है? सीगल। एक सीगल क्या एक लार्ज फ़िश खाएगा सिर्फ? अभी बताओ, सोचो, एक सीगल क्या सिर्फ एक लार्ज फ़िश को ही खाएगा? कितने लार्ज फ़िश खाएगा ऐसे? बारह खा लिया, तेरह खा लिया, चौदह खा लिया, चौदह बड़ा मछली खा लिया एक सीगल ने, खा सकता है आराम से, खा लिया। अगर सपोज बारह बड़ी मछली इसने खाया, एक सीगल ने बड़ा मछली खाया, हर एक जो है बड़ी मछली के शरीर के अंदर दो पीपीएम के दो पीपीएम करके डीडीटी है, जो कि नहीं होता है। कितना हुआ? चौबीस पीपीएम। चौबीस पीपीएम डीडीटी इसने खा लिया एक सीगल ने। अब मैंने ये बताया, ऐसा भी हो सकता है एक मछली को खाया, पहला मछली सीगल ने खाया जिसके अंदर डीडीटी था फाइव पीपीएम, दूसरा खाया जिसके अंदर डीडीटी था फिफ्टीन पीपीएम, हो सकता है ना, हो सकता है। कितना होगा? बीस पीपीएम हो गया, खा लिया उसने। ऐसे करके बढ़ता है। अब समझ में आया कैसे बढ़ रहा है? एक मछली एक एक अगर ये समझो, ये समझो, अगर एक बड़ी मछली है तो ये तो कोई बात नहीं है ना कि एक बड़ी मछली सिर्फ एक ही स्मॉल फिश खाएगा। कितने स्मॉल फिश को वो खा सकता है एक बड़ी मछली? हर एक, अगर आप ऐसे भी कैलकुलेट करो, हर एक के अंदर अगर 0.5 ppm करके डीडीटी है, अगर उसने फोर रकम ऐसे स्मॉल फिश खा लिए तो four into zero point five two P P M तो हो गया। ये देखो टू पीपीएम। ऐसे करके अगर आप सोचो तो भी होगा, लेकिन ऐसे नहीं होता। ऐसे यहाँ पर भी एजम्पशन है, एक, एक स्मॉल फिश के अंदर ऐसा कोई बात नहीं है कि हर वक्त दो zero point five P P M ही डीडीटी होगा, एक पीपीएम भी हो सकता है, ठीक है, ये भी एजम्पशन है। आई थिंक आप समझ गए होंगे। अगर नहीं, अब भी नहीं समझ में आया तो वीडियो को एक बार पीछे करके देखो, रिवर्स करके जाके देखो, और तब भी नहीं समझ में आएगा तो फिर कमेंट करना, मैं कल फिर से बताऊंगा, ठीक है। अब इसको देखो, Eutrophication आ ही गया, कुछ भी नहीं है Eutrophication, सिर्फ न्यूट्रिएंट जो है, न्यूट्रिएंट अमाउंट जो है वो वाटर में बढ़ जाएगा, तो उसको हम कहेंगे क्या? Eutrophication. क्या कहेंगे? Eutrophication. और वो क्या करता है, वो जो है एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म है, एक्वाटिक प्लांट है, उसका जो ग्रोथ है उसको इंक्रीज करते है, बढ़ावा देता है, ठीक है, उसके ग्रोथ को बढ़ावा देता है। पढ़ो क्या है, एक ही चीज़ है लगभग Algal bloom के जैसे ही चीज़ है, लेकिन थोड़ा सा अलग है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना इसीलिए। It is the natural ageing of a lake by nutrient enrichment of its water.
अगर कोई भी लेक में अगर न्यूट्रिएंट क्वालिटी बढ़ जाता है तो उसको क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं क्या? Eutrophication. दूसरा पॉइंट क्या है? Nutrients such as nitrogen, phosphorus which encourage the growth of the aquatic organism and the lake bloom. Lake bloom का मतलब Algal bloom. क्या करता है? न्यूट्रिएंट क्वालिटी बढ़ जाता है। कैसा न्यूट्रिएंट? नाइट्रोजन, फास्फोरस, जो क्या करता है, जो कोई भी प्लांट के ग्रोथ को इंक्रीज करता है, प्लांट ग्रोथ को इंक्रीज करेगा। तो उससे क्या होगा, अगर प्लांट ग्रोथ इंक्रीज हो गया, मान लो फाइटोप्लैंक्टन है उसका ग्रोथ इंक्रीज हो गया, तो पूरा जो एक, एक ग्रीन, एक ग्रीन कलर का जो बेडशीट के तरह पॉन्ड के ऊपर हो, हो जाएगा, उसको क्या कहेंगे? तब Algal bloom हो जाएगा, यानी कि लेक ब्लूम है यहाँ पर लिखा है, उसका मतलब ही Algal bloom है, ठीक है, हो जाएगा। समझ में आया कैसे कनेक्ट है एक दूसरे के साथ? जो एफ्लुएंट्स होते हैं, effluents from the industries and homes और radically accelerate, can radically accelerate the ageing, the ageing process. This phenomenon called cultural और एक्सेलरेटेड Eutrophication. नॉर्मली तो टाइम के साथ साथ न्यूट्रिएंट क्वालिटी बढ़ेगा और नेचुरल है, लेकिन घर से डिटर्जेंट वाला पानी आके गिर रहा है, क्रॉप फील्ड से डीडीटी वाला पानी आके गिर रहा है, कोई भी इंडस्ट्री है वहाँ से न्यूट्रिएंट क्वालिटी, न्यूट्रिएंट एनरिच्ड पानी गिर रहा है आके पॉन्ड में, तो उस तो एक्सेलरेटेड हो रहा है ना। अगर मान लो न्यूट्रिएंट क्वालिटी अगर एक महीने में बढ़ा, एक मंथ में बढ़े बढ़ता, तो अब वो टेन डेज में बढ़ जाएगा। इंक्रीज कर रहा है, टाइम को कमा रहा है, इंक्रीज कर रहा है, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं कल्चरल एक्सेलरेट, कल्चरल और एक्सेलरेटेड Eutrophication, क्योंकि Eutrophication को एक्सेलरेट कर रहा है, इसलिए उसको हम कहते, क्या कहते हैं? एक्सेलरेटेड Eutrophication. समझ गए? चलो ये देखो Algal bloom जब हो जाता है, ये देख रहे हो कैसे बेडशीट की तरह ग्रीन कलर के बेडशीट, ये पानी है, ऐसा मत सोचो कि ये पानी नहीं है, ये पानी है। देख रहे हो पानी कैसा हो गया है, लेकर दिखा रहा है, ये गंदा हो गया, ये पानी पूरी तरह से वेस्ट हो गया, ये अब किसी भी काम में नहीं आएगा। देख रहे हो कैसे सब ग्रीन कलर के चद्दर की तरह ये फैला हुआ है ऐसा, ये सारा पानी है लेकिन वेस्ट वाटर, कुछ भी काम नहीं आएगा अब ये। ये देखो ग्रीन कलर की, ये एनसीईआरटी का पिक्चर है, ये बाहर का था, ये दोनों, ये एनसीईआरटी का है। ये देखो पानी तो है लेकिन कुछ काम का नहीं है, ऐसा बात है। चलो अब आ जाते हैं इसमें। ये तो रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, चलो ये तो काम का नहीं है, इसे छोड़ दो और इसे मैं मिटा ही देता हूँ। चलो मिट गया। बहुत सारे हैं, अभी तो सिर्फ फिफ्टीन पेजेस हुए हैं, अभी भी बाकी, अभी भी करीब करीब थर्टी थ्री पेजेस अभी भी बाकी है, करेंगे। चलो, human excreta can be recycled into a resources as natural filter. Natural filter के रूप, फर्टिलाइजर के रूप पर उसे हम यूज़ कर सकते हैं ह्यूमन एक्सक्रीटा को, जो कि कम करता है, which reduce the need of chemical fertilizer. Obviously जो ह्यूमन एक्सक्रीटा है उसको हम अगर फर्टिलाइजर के तौर पर यूज़ करेंगे, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हो गया हो, तो फिर इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र, केमिकल फर्टिलाइज़र का क्या ज़रूरत है। इसमें कुछ वर्क हो रहा है, क्या इकोसन, उसे हम क्या कहते हैं, इकोसन टॉयलेट्स मैनी ईयर्स में हो रहा है। केरला, श्रीलंका, श्रीलंका केरला में वो जो है इकोसन टॉयलेट्स देखने को मिलता है, ठीक है। चलो अब आ जाते हैं सॉलिड वेस्ट के बारे में। ये क्या है, चलो सॉलिड वेस्ट क्या है? सॉलिड वेस्ट के अंदर म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट आता है, ठीक है। म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट के अंदर क्या आएगा, सारा कुछ, होम का भी आएगा, हॉस्पिटल का आएगा, स्कूल का आएगा, कोई भी दुकान का आएगा, सब कुछ, जितने तरह के भी वेस्ट हो सकते हैं सब कुछ आएगा, ठीक है। क्या क्या हो सकता है, paper, food, water, plastic, food waste, sorry food waste, plastic, glass, कोई भी मटेरियल्स हो, मेटल्स हो, सब कुछ आएगा, ठीक है। ज़्यादातर क्या किया जाता है, ओपन डंप। ओपन डंप क्या होता है, शहर से दूर, यानी कि जहाँ पर जनबसती जहाँ पर है, बंगाली में सब जनबसती कहते हैं, जहाँ पर भी पॉपुलेशन है, ह्यूमन पॉपुलेशन दूर, दूर कहीं पर, यानी कि सिटी या विलेज से दूर, जहाँ पर ह्यूमंस नहीं रहते, घर बड़ी उनका नहीं है, एक जगह बनाकर उनको वहाँ पर रख दिया जाता है, ठीक है। डंप नहीं किया जाता। ओपन डंप मतलब उसके ऊपर कुछ भी ढक्कन टाइप का कुछ भी नहीं होता, खाली वहाँ पर वो पड़ा रहता है वहाँ पर, ठीक है। उससे क्या होता है, वो ब्रीडिंग ग्राउंड बन जाता है रैट्स एंड फ्लाइज का। चूहा मक्खी वहाँ पर तो रहेंगे ही, ब्रीडिंग ग्राउंड बन जाता है। इसका सब्सटीट्यूट क्या है ओपन डंप का? ओपन डंप का सैनिटरी लैंडफिल्स, सैनिटरी लैंडफिल्स। इसको हम क्या कह सकते हैं, क्लोज्ड डंप कह सकते हैं, ऐसा कुछ कह सकते हैं। इसका सब्सटीट्यूट है और ऑपोजिट भी है। ओपन डंप का सब्सटीट्यूट एंड ऑपोजिट है सैनिटरी लैंडफिल, ठीक है।
ये पिक्चर शायद आप देखना नहीं चाहते होगे, <laughs> लेकिन फिर भी मैं दिखाऊंगा आपको। ये देखो पड़ा है, इसको हम ओपन डंप कहते हैं। क्या कहते हैं? Open dump. Sanitary landfills का भी मैं आपको तस्वीर दिखाऊंगा, टेंशन मत लो। इसको कहते हैं हम ओपन डंप। ऐसा पड़ा रहता है, देख रहे हो कैसे चूड़ चूड़ करके पड़ा है, पड़ा है। चलो, सैनिटरी लैंडफिल, सैनिटरी लैंडफिल्स क्या होते हैं? सैनिटरी लैंडफिल्स ये एक सब्सटीट्यूट होता है। किसका सब्सटीट्यूट होता है? ओपन डंप का। सैनिटरी लैंडफिल में क्या होता है, जो वेस्ट है ना उसको डंप किया जाता है कोई भी ट्रेंच में, यानी कि कोई भी खाल में उसे डंप करके उसके ऊपर डेली बेसिस में मिट्टी, मिट्टी से ढक देते हैं। यानी कि मान लो आ, आज सुबह हुआ, सुबह से शाम तक जितने भी कचरा आया उस वेस्ट आया कि उस वेस्ट को मैंने उस ट्रेंच में मैंने उसको डाल दिया, फिर रात होने से पहले उसको मिट्टी से ऊपर से भर दिया, यानी कि जो है वो कवर हो गया। उसमें अब रैट फ्लाइज कुछ नहीं आ सकते, कुछ भी नहीं आ सकते। वही बात है। In a sanitary landfill waste dumped in a depre-, in a depression और ट्रेंच, डिस्पर्सन और trench after, after compaction and covered with dirt every day. मिट्टी से उसको फिर से ढक दिया जाता है, रेगुलर बेसिस में एवरी डे उसको मिट्टी से ढक दिया जाता है। इससे क्या होता है, जो रैट फ्लाइज होते हैं वहाँ पर नहीं आ पाते। कितने तरीका का वेस्ट होते हैं? तीन टाइप का। बायोडिग्रेडेबल, जिनको आप क्या कर सकते हैं, एक पीट बना के उससे आप उसमें डाल दोगे वो ब्रेकडाउन हो जाएगा। बायोडिग्रेडेबल उसमें से आप, आ, फर्टिलाइज़र भी बना सकते हो, उससे फर्टिलाइज़र भी, आ, घर का कोई भी आ, सामान आया, जैसे कि मान लो गोबर हो गया, बायोडिग्रेडेबल है, गोबर हो गया, या फिर आ, खाना बनाने का चीज़ फूड वेस्ट, जो फूड वेस्ट होते हैं वो हो गया, कोई भी छिलका हो गया किसी भी चीज़ का, वो आप वहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है। वो एक नेचुरली ब्रेकडाउन हो जाएगा और फर्टिलाइज़र बन जाएगा। रिसाइकेबल, आप चीज़ों को रिसाइकेबल कर सकते हो, ठीक है। पहले तो फोर आर का कॉन्सेप्ट हुआ करता था, पहले फोर आर, फोर आर, लेकिन अब मॉडर्न में वो थ्री आर का कॉन्सेप्ट आ गया है, ठीक है। एक आर उसमें से बाद हो गया, रिमूव कर दिया गया, ठीक है। पहले फोर आर का कॉन्सेप्ट हुआ करता था, लेकिन अब मॉडर्न डेज में अब थ्री आर का कॉन्सेप्ट आ चुका है। और नॉन बायोडिग्रेडेबल, जो कि बायोडिग्रेडेबल नहीं है, उसे तो डिस्पोज कर दिया जाता है, जैसे प्लास्टिक नॉन बायोडिग्रेडेबल हो गया, उसे डिस्पोज करना होगा, ठीक है, और कोई चारा नहीं।
चलो ये देखो सैनिटरी लैंडफिल, ऐसे ये देख रहे हो, ये एक ट्रेंच है, ये ट्रेंच यहाँ पर ये ट्रेंच देख रहे हो, इसमें से इसमें जो है वेस्ट को डाल दिया, फिर जब काम ख़त्म हो जाएगा इसको मिट्टी से पूरा ऐसे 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 इसको ढक देगा मिट्टी से, ठीक है, ऐसे ऐसे ढक दिएगा। इससे क्या होगा, जो है चूहा मक्खी यहाँ पर कुछ नहीं आ सकता, ठीक है, आ पाएगा। ये देखो गड्ढा बना के यहाँ पर रखा जाता है, फिर उसको ढक दिया जाता है मिट्टी से, डाट से। चलो हाँ, क्या है, आवर कबाड़ी वालास जानते ही होंगे, rag pickers, great jobs, do great jobs करते हैं। क्या, separation of materials for recycling. अब अगर गौर से नोटिस किया, वो सब चीज़ें वो नहीं लेते हैं, सिर्फ वही चीज़ें लेते हैं जिसको रिसाइकल किया जा सकता है, उन्हीं चीज़ों को सिर्फ वो लेते हैं, ठीक है। जो हॉस्पिटल होते हैं ना, उससे वहाँ से बहुत ही हैजर्डस यानी कि डेंजरस वेस्ट वहाँ से जनरेट होते हैं। कैसे कैसे वेस्ट है वो, डिसइनफेक्टेंट्स, अदर जो हार्मफुल केमिकल्स होते हैं वो, पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सब कुछ रहता है। अगर मान लो कोई भी नीडल है, मान लो अभी रिसेंट में कोविड नाइन्टीन आया था, तो कोविड कोई भी कोविड पेशेंट को कोई इंजेक्शन दिया गया, ठीक है, उस नीडल को ऐसे ही फेंक दिया, तो उसमें तो कोविड का जो है वायरस होगा नीडल में, अगर वो किसी को चुभ गया तो उसको भी कोविड हो जाएगा, ठीक है। किसी को कॉलेरा हुआ था तो इंजेक्शन दिया गया, तो उस कॉलेरा जो है वो तो उसके अंदर तो होगा, अगर वो किसी को चुभ गया ना तो उसको भी कॉलेरा हो जाएगा। फिर उसको हम क्या कहते हैं, इस चीज़ को हम कहते हैं हॉस्पिटल वेस्ट, ठीक है। चलो ये देखो कितना सारा नीडल है, बॉक्स है, पैकेट है, ये देखो ये क्या है, ये ये साइड ब्लड का है, ऐसा ऐसा चीज़ होता है, ठीक है। जस्ट अगर आप देखोगे ना, पिक्चर देखोगे, ये सारा पिक्चर ले आने का कोई मतलब नहीं होता, लेकिन अगर आप पिक्चर को देखोगे तो आपको दिमाग में कुछ कुछ सेट हो जाएगा चीज़ पहले ही। अब आ जाते हैं ई वेस्ट। ई वेस्ट से आपको समझ में आ रहा है जो भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स है, यूजलेस यूजलेस इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स है, उनको हम ई वेस्ट कहते हैं, ठीक है। क्या है, इरिपेयरेबल कंप्यूटर्स जो कि रिपेयर नहीं हो सकते, इरिपेयरेबल कंप्यूटर्स एंड अदर जो इलेक्ट्रॉनिक गुड्स होते हैं, other electronic goods are known as electronic waste या फिर शॉर्ट फॉर्म में ई वेस्ट, ठीक है। अब देखो ई वेस्ट के बारे में एक यहाँ पर जो है इंफॉर्मेशन दिया गया है, क्या है वो देखते हैं।
अच्छा, जो ई वेस्ट होते हैं, half of the e waste generate in the developed world are exported to developing countries. उसको डेवलपिंग कंट्रीज, जो developing under developing countries, developed country और डेवलपिंग कंट्रीज दोनों वर्ड में फ़र्क है। डेवलप्ड कंट्रीज मतलब जो कि डेवलप हो चुके हैं, और डेवलपिंग कंट्री जो कि डेवलप हो रहे हैं, अभी भी पूरे तरह से डेवलप नहीं हुए। डेवलप कंट्री के अंदर क्या आएगा, अमेरिका आ गया, जापान आ गया, फ्रांस आ गया, जर्मनी आ गया, इन सारे जो कंट्री है ये डेवलप कंट्री के अंदर आ गया, ठीक है। और डेवलपिंग कंट्री के अंदर क्या आ गया, इंडिया बोलो, चाइना बोलो, पाकिस्तान बोलो, ये सारे जो कंट्री है ये डेवलपिंग कंट्री के अंदर आता है। ये अभी डेवलप हो रहे हैं, पूरी तरह से डेवलप नहीं हुए लेकिन डेवलप हो रहे हैं धीरे धीरे। टोटल डेवलप्ड कंट्री में जितना सारा ई वेस्ट प्रोड्यूस होता है उसका आधा ये जो डेवलपिंग कंट्रीज है ये एक्सपोर्ट कर लेते हैं। क्यों कर लेते हैं एक्सपोर्ट, अब देखो पता चलेगा। उसके अंदर जो कॉपर होते हैं ना ई वेस्ट के अंदर, मान लो कोई भी कंप्यूटर उसके चिप है, उसके अंदर सिलिकॉन है, या सिलिकॉन रहता है कोई भी चिप के अंदर, आयरन, गोल्ड, निकल, सिल्वर, ये सारी चीज़ होते हैं, ये वो रिकवर रिसाइकल कर लेते हैं ये सारी चीज़ों को, इसीलिए मंगवाते हैं, ठीक है। ये देखो कैलकुलेटर, पाइप्स, नहीं पाइप्स नहीं, ये शायद कुछ है, चीज़ें हैं। ये देखो क्या है, ये बैटरी है शायद, ऐसा ऐसा चीज़ होता है, ठीक है। कीबोर्ड है शायद ये। चलो हाँ, यहाँ पर ये टॉपिक है अहमद खान का। कितना वक्त हो गया, ठीक है, आज शायद ये ख़त्म नहीं होगा, मुझे लग रहा है आज ये ख़त्म नहीं होगा। रुक जाओ, थोड़ा सा पानी पी लेते हैं, अब भी पानी पी लो। 53 मिनट्स हो गया है और आपने अब तक झेल लिया है, 50% कवर हो चुका है। चलो पानी पी लिया मैंने, देखते हैं कवर करके ही जाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा स्पीड लेते हैं अब, आई थिंक आपको अब फ्लो आ गया होगा, ठीक है। थोड़ा सा स्पीड लेते हैं। Case study of remedy of plastic waste. क्या करा, क्या चीज़ है, इंसान, एक इंसान था, नाम था अहमद खान। कितना उम्र, 57 इयर्स ओल्ड।
उसने 20 सालों तक प्लास्टिक सैक उन्होंने प्रोड्यूस किया था, 20 सालों तक, 20 इयर्स तक उन्होंने प्लास्टिक सैक प्रोड्यूस किया था। अब से करीब 8 साल पहले उनके दिमाग में ये आया, उन्होंने ये रियलाइज़ किया, क्या रियलाइज़ किया कि प्लास्टिक ही सबसे ज़्यादा, प्लास्टिक ही प्रॉब्लम क्रिएट करता है, रियल प्रॉब्लम है प्लास्टिक। उन्होंने रिसर्च करके कुछ बनाया, क्या बनाया, फाइन पाउडर, स्पेलिंग गलत है, फाइन पाउडर होगा ये, ठीक है, fine powder of recycled modified plastic. जो भी रिसाइकल्ड मॉडिफाइड प्लास्टिक है उनसे वो, उन्होंने एक फाइन पाउडर बनाया जिसे हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं पॉलीब्लेंड। क्या कहते हैं, पॉलीब्लेंड। उसको बिटुमेन के साथ मिक्स करके, उसको बिटुमेन के साथ मिक्स करके रोड में, रोड बनाने के काम में यूज़ किया। उससे क्या हुआ, और रुक जाओ, उसमें किस किन किन्हों ने इसको साथ हेल्प किया, उनमें हेल्प किया उन्होंने आरवी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग और एंड बेंगलुरु सिटी कॉरपोरेशन, दोनों आ, आ, क्या कहते हैं संस्था ने, दोनों आ, दोनों कॉरपोरेशन ने एंड इंजीनियरिंग कॉलेज ने उनको हेल्प किया, ठीक है। उससे क्या फ़ायदा मिलेगा, उससे फ़ायदा ये मिलेगा, आ, उनका जो बिटुमिन के साथ मिला के फ़ायदा ये, बिटुमिन का जो वाटर रिप्लेसेंट प्रॉपर्टी है, यानी कि जो आ, वाटर से वाटर रिप्रेजेंट, हिंदी में क्या क्या है इसे समझ लो आप, वाटर रिप्लेसेंट जो प्रॉपर्टी है वो इंक्रीज कर देगा और जो बिटुमिन का लाइफ है या रोड का जो लाइफ है उसको भी इंक्रीज करेगा, ठीक है। चलो ये देखो पॉलीब्लेंड प्लस, पॉलीब्लेंड का ये कोई क्या है, सीमेंट है क्या है, पाउडर है पता नहीं, मुझे ये मिला तो मैं लेकर आया, ठीक है। देख लो सिर्फ। पहले के दिन में जो रैग पिकर्स होते थे उनको 0.4 यानी कि 0.4 पर केजी के दाम उनको दाम मिलते थे प्लास्टिक का, ठीक है। पर केजी प्लास्टिक के लिए उनको 0.4 पैसा मिलता था। अभी अहमद खान उनको कितना ऑफर कर रहे हैं रैग पिकर्स को, छः रुपया पर केजी फॉर प्लास्टिक। एक केजी प्लास्टिक के लिए उनको छः रुपया दे रहे हैं। ऑब्वियसली लाभ हुआ है। रोड का भी जो लाइफ टाइम है, रोड का लाइफ टाइम भी इंक्रीज हुआ, बिटुमिन का वाटर रिप्लेसेंट प्रॉपर्टी भी इंक्रीज हुआ, और ये जो रैग पिकर्स है उनको भी लाभ हुआ। और क्या, 2002 से 2002 से अब तक 40 किलोमीटर रोड्स बनाया चुका है, बन गया है बेंगलोर में। किससे, पॉलीब्लेंड एंड बिटुमिन का मिक्सचर से, ठीक है। 2002 से अब तक करीब 40 किलोमीटर रोड्स बेंगलोर में बन चुका है, किससे, mixture of polyblend and bitumen से, ठीक है। चलो ये क्या है देखते हैं, हाँ, ये है agrochemicals and their effects. Green revolution, tripling of food, पता है ना, पढ़ाया था, ट्रिपलिंग ऑफ फूड हुआ था, फ्रूट ट्रिपलिंग ऑफ फूड हुआ था, यानी कि जो फूड का जो क्वांटिटी क्वांटिटी था वो तीन गुना हो गया था। और किस कैसे हुआ था? एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर से, ठीक है, एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर लिखा है देखो। Use inorganic fertilizer and pesticides for increasing the production, food production. इसका मतलब ये एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर। उससे क्या होता है? They are also toxic for the non target organism obviously. अब देखो, अगर आप बीटी कॉटन अगर आप यूज़ करते हो, बैसिलस थुरिंजिएंसिस, वो किसके लिए? वो पार्टिकुलर सिर्फ बटरफ्लाई कैटरपिलर्स के लिए ही वो सिर्फ हानिकारक है, बाकी और किसी के लिए नहीं। लेकिन अगर डीडीटी दे रहे हो तो बहुत सारी चीज़ों के लिए वो हार्मफुल हो सकता है, ठीक है। उनका कोई स्पेसिफिक टारगेट नहीं होता, किसी भी पेस्टिसाइड हर्बिसाइड का स्पेसिफिक टारगेट कुछ नहीं होता, ठीक है। ऐसे वो नॉन टारगेट चीज़ों की वो हम पहुंचाता है। प्रॉब्लम क्या आता है, एक तो biomagnification होगा, अगर डीडीटी दिया तो biomagnification तो होगा। एक्वाटिक इकोसिस्टम में प्रॉब्लम आएगा आएगा, मैंने बताया था कैसे आएगा, biomagnification एक्वाटिक सिस्टम्स इकोसिस्टम से रिलेटेड है। टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में भी प्रॉब्लम आएगा आएगा, और Eutrophication तो होगा ही। कितना प्रॉब्लम देख रहे हो, मेन प्रॉब्लम किस में आता है? मेन प्रॉब्लम आता है, इसको देखकर पता चल रहा है एक्वाटिक इकोसिस्टम में, एक्वाटिक रिलेटेड चीज़ में biomagnification भी हो रहा है, एक्वाटिक इकोसिस्टम भी प्रॉब्लम हो रहा है, और एनवायरनमेंट में भी प्रॉब्लम, Eutrophication में भी प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है। अब आते हैं case study of organic farming. Organic farming के बारे में स्टार्ट करेंगे। ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होता है? ये साइक्लिकल प्रोसेस होता है। साइक्लिकल माने मतलब एक के ऊपर एक डिपेंडेंट होता है, ठीक है। और कैसे होता है एग्जांपल से मैं बताऊंगा। जीरो वेस्ट होता है प्रोड्यूस, कोई भी वेस्ट प्रोड्यूस नहीं होता, सब कुछ काम आ जाता है, ठीक है। प्रोडक्शन का जो एफिशिएंसी है उसको भी ये इंक्रीज करता है। और क्या करता है, केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ को ये रिड्यूस करता है। रुक जाओ, केमिकल फर्टिलाइज़र के यूज़ को ये रिड्यूस करता है, कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र का ज़रूरत नहीं पड़ता। एग्जाम्पल के रूप पर आप ये देखो, रमेश चंद्र डैगर, रमेश चंद्र डैगर सोनीपत का, हरियाणा के सोनीपत के रहने वाले थे, ठीक है। रमेश चंद्र डैगर नाम को याद रखना और कहाँ के हैं वो याद रखना। बी कीपिंग भी किया था, डेयरी मैनेजमेंट भी किया था, और वाटर हार्वेस्टिंग भी उन्होंने किया था। तीनों चीज़ें, bee keeping, dairy management, water harvesting, तीनों चीज़ें उन्होंने किया था, ठीक है। चलो डेयरी मैनेजमेंट से कैटल एक्सक्रीटर निकला, जिसे हम डांग कहते हैं, गोबर कहते हैं, गोबर, कैटल एक्सक्रीटर निकला। दो जगह पे उसे यूज़ करेंगे आप। एक तो है नेचुरल फर्टिलाइज़र, क्रॉप फील्ड में उसे देंगे नेचुरल फर्टिलाइज़र। दूसरा है उससे नेचुरल गैस, जिसको हम गोबर गैस कहते हैं, उसको जनरेट कर ले। जो एनर्जी है फार्म के लिए, जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है वो उस गोबर गैस से ही पूरा हो जाएगा। हो गया ना डबल लाभ, एक तीर से दो निशाना। डेयरी मैनेजमेंट मैंने किया, उससे गोबर आया, उसको मैंने खाद के फर्टिलाइज़र के तौर पर क्रॉप फील्ड में भी यूज़ किया और उसको मैंने गोबर गैस के, गोबर गैस प्रोड्यूस करने में भी यूज़ किया और उससे मेरा जो फार्म का एनर्जी रिक्वायरमेंट है वो भी पूरा हो गया। डबल लाभ, ठीक है, कोई भी या नहीं। ये देखो, चलो अब आ जाते हैं इसमें। थर्टी वन हो गया, हो जाएगा शायद, एक घंटा हो गया क्या? हाँ एक घंटा तो हो गया, चलो करके ही जाएंगे। और सेवनटीन पेज है। एक और बात, डैगर ने क्या किया था, उन्होंने एक हरियाणा किसान वेलफेयर क्लब बनाया था। ये शायद मिट गया है और ये आपको नोट्स में सही से मिल जाएगा, ठीक है। हरियाणा किसान वेलफेयर क्लब उन्होंने बनाया था, जिनका प्रेजेंट मेंबर क्या है, फाइव थाउजेंड फार्मर्स है, ठीक है, प्रेजेंट मेंबरशिप है उनका। आप आ जाते हैं रेडियो एक्टिव वेस्ट के बारे में। रेडियो एक्टिव वेस्ट क्या जानना है, पहले तो ये जान लो, न्यूक्लियर एनर्जी जब बनाते हैं कोई भी न्यूक्लियर पावर प्लांट प्लांट से, न्यूक्लियर न्यूक्लियर पावर प्लांट से जो भी वेस्ट निकलते हैं उसको हम रेडियो एक्टिव वेस्ट कहते हैं, ठीक है। दो प्रॉब्लम है उसके, क्या प्रॉब्लम है, एक तो है एक्सीडेंटल लीकेज, अगर किसी भी रूप पर एक्सीडेंट से वो लीक हो गया तो क्या होगा। एग्जाम्पल दो है, three mile island, three mile island और क्या है चेरनोबिल इंसिडेंट, ठीक है। पढ़ने पढ़ना नहीं है इन दोनों को, हमें पढ़ना नहीं है, सिर्फ नाम जान लो, ठीक है। और एक क्या है, safe disposal of radioactive waste, वो वेस्ट को तो हम डिस्पोज भी करना है, कैसे करेंगे। अब ये प्रोसेस देखो कैसे डिस्पोज करते हैं। सील्ड कंटेनर्स, एक कंटेनर लेते हैं जो सील्ड है, उसको पत्थर के अंदर उसे गाड़ देते हैं, पत्थर के अंदर उसे बोर्ड विद इन द रॉक्स, पत्थर के अंदर उसे गाड़ देते हैं। कितना, 500 मीटर, 500 मीटर डीप में उसको हम गाड़ देते हैं पत्थर के अंदर, पब्लिक प्लेस से दूर। एक सील्ड कंटेनर में उससे उसको पूर कर उसके अंदर, यानी कि एक सील्ड कंटेनर के अंदर उसे सील कर कर पत्थर के अंदर 500 मीटर डीप में कोई भी पब्लिक पब्लिक प्लेस से दूर में उसके गाड़ देते हैं, ठीक है। ऐसे उसे गड़ा जाता है। ये देखो आ, क्या न्यूक्लियर पावर प्लांट शायद है ये, ठीक है, न्यूक्लियर पावर प्लांट। चलो अब आ जाते हैं main green house effect and Globalwarming. ये थोड़ा आपको इंटरेस्टिंग लगेगा, ठीक है। पहले तो मेरी बात सुनो, फिर मैं समझाऊंगा, ठीक है। पहले मेरी समझो मुझसे, फिर मैं पढ़ाऊंगा। कोई भी विंटर एरिया है, विंटर सीजन वाला एरिया है, वहाँ विंटर सीजन है, आपको फार्मिंग करने में दिक्कत आ रही है, आप क्या करोगे? एक ग्रीन हाउस बनाओगे। ग्रीन हाउस का मतलब ग्लास का हाउस। एक ग्लास का हाउस होता है, क्या होता है, जो भी सूरज की रेज, सन की रेज जो भी आते हैं, अंदर तो आ जाता है, लेकिन रात में वो बाहर नहीं जा पाता, उसको हम ग्रीन हाउस कहते हैं। क्या उसको हम क्या कहते हैं? ग्रीन हाउस कहते हैं। एक ग्लास हाउस होता है जो कि ना प्लांट्स को ग्रो करने के लिए यूज़ होता है, स्पेशली विंटर में। हीट को ये बाहर जाने, एस्केप होने नहीं देता, ठीक है। ये इसका मेन फ़ायदा है। अगर ये ग्रीन हाउस पृथ्वी के लिए भी, अर्थ के लिए भी सेम तरीके से काम करता है, लेकिन वहाँ यहाँ पर ग्लास नहीं होता, यहाँ पर होता है गैस। कौन सा ग्रीन हाउस गैसेस कहते हैं उनका, carbon dioxide, methane, C F C, N two O, ये सब, ठीक है। क्या करते हैं, ये एक लेयर की तरह अर्थ के ऊपर ये बना रहता है, जिससे सूरज की किरणें अंदर तो आती है, लेकिन रात में ये जो है ग्रीन हाउस गैस उसको सोख लेता है, वो एब्जॉर्ब कर लेता है रेज को, और बाहर जाना नहीं, बाहर जाने नहीं देता, ठीक है। इससे जो अर्थ का टेम्परेचर है वो रात में भी बना रहता है नॉर्मल एवरेज। अगर ये ग्रीन हाउस नहीं होगा ना, तो रात में अर्थ का temperature minus eighteen degree centigrade हो जाएगा। सोच सकते हो क्या होगा तब। और ग्रीन हाउस रहने से ये एवरेज बना रहता है, करीब फिफ्टीन डिग्री सेंटीग्रेड ये बना रहता है एवरेज, ठीक है। चलो वही बात यहाँ पर लिखा है, without green house the effect average temperature, रुक जाओ, average temperature surface of the earth will, इसको क्या ऊपर हो सकता है ये माइनस एट्टीन डिग्री सेंटीग्रेड, कितना माइनस एट्टीन डिग्री सेंटीग्रेड, ये देखो, और ये fifteen degree centigrade on an average बना रहेगा अगर ग्रीन हाउस रहेगा तो। C F C carbon dioxide सबसे ज़्यादा रहता है, सिक्सटी परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड होता है, याद रखना। Twenty percent methane second highest है, फोर्टीन परसेंट सी एफ सी होता है, सिक्स परसेंट एन टू ओ होता है। चलो, जितना भी किरणें आती है सूरज की, उसका वन फोर्थ भाग पर वन फोर्थ रिफ्लेक्ट हो जाता है क्लाउड और गैसेस से। मान लो एक प, अगर एक किरण आई तो उसका वन फोर्थ रिप्लेस रिफ्लेक्ट हो जाएगा, थ्री फोर्थ अंदर आएगा, थ्री फोर्थ अंदर आएगा, थ्री फोर्थ अंदर आ गया, आया कि नहीं? हाँ आ गया अंदर थ्री फोर्थ। उसका हाफ इनकमिंग सोलर वन फोर्थ तो पहले ही रिफ्लेक्ट हो गया, अंदर आया थ्री फोर्थ, उसका भी हाफ जो है रेडिएशन हीट वो अर्थ के अंदर आएगा, ठीक है।
जो अब जब नाइट होगा, ये पॉइंट हो गया, ये होगा, अब जब नाइट होगा तो क्या होगा, अर्थ उसको उस रेडिएशन को छोड़ देगा, सोलर रेडिएशन को, ठीक है। छोड़, अर्थ तो छोड़ देगा, लेकिन अर्थ के ऊपर जो ग्रीन हाउस का जो लेयर है, ग्रीन हाउस गैसेस का जो लेयर है, उसका एक भाग वो परसेंटेज वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं, मैक्सिमम पार्ट वो एब्जॉर्ब कर लेंगे, ठीक है। उससे क्या होता है, पृथ्वी का, पृथ्वी का अर्थ का जो टेम्परेचर है रात में एवरेज बना रहता है 15 डिग्री सेंटीग्रेड। लेकिन अगर उसका लेयर जो ज़्यादा हो गया, अगर ग्रीन हाउस गैसेस ज़्यादा हो जाएँगे, उसका लेयर अगर बहुत ही ठीक हो जाएगा, तो क्या होगा, ज़्यादा एब्जॉर्ब करके रखेगा, जितना जितना ज़्यादा एब्जॉर्ब करके रखेगा अर्थ का टेम्परेचर उतना ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसको क्या कहते हैं, इसको हम Globalwarming कहते हैं, ठीक है। सिंपली इसको हम Globalwarming कहते हैं। ये देखो मेजर फ्रैक्शन को एब्जॉर्ब कर लेता है। चलो, increase in the level of greenhouse gases has led the considerable heating, heating of leading to the Globalwarming. जितना ज़्यादा ठीक हो जाएगा वो लेयर, ग्रीन हाउस गैसेस का अमाउंट बढ़ जाएगा, उतना, उतना ज़्यादा वो रेडिएशन को एब्जॉर्ब करेगा, हीट को एब्जॉर्ब करेगा और अर्थ का टेम्परेचर को इंक्रीज करेगा। उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे Globalwarming. पास्ट सेंचुरी में, पास्ट सेंचुरी से, during the past centuries the temperature of the earth has increased 0.6 degree centigrade. Most of it क्या है, नीचे देख लेते हैं कौन सा है, ये है क्या, और ये यहाँ पर आ गया था, सॉरी। हाँ, most of during the last three decades, last three decades के अंदर जो है टेम्परेचर पिछले वाले सेंचुरी के तुलना में 0.6 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ा है, ठीक है। साइंटिस्ट का ये कहना है, साइंटिस्ट का। जो साइंटिस्ट होते हैं वो बिलीव करते हैं, साइंटिस्ट क्या बिलीव करते हैं, rise in temperature is leading to deleterious changes in the environment and and environment and resulting in odd climatic changes, जैसे कि एल नीनो इफेक्ट। एक, एक तो एल नीनो होता है, दूसरा ला नीना होता है, ठीक है। अगर आपने ज्योग्राफी टेंथ में पढ़ा होगा सही से तो आपको पता है एल नीनो ला नीना, ठीक है। अब कंफ्यूज मत होना, एल नीनो को याद रखना, ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटी पे यही लिखा है एल नीनो। अब क्या है, how can we control Globalwarming, Globalwarming को कैसे कंट्रोल कर सकेंगे, टोटल फाइव जो है हमारे पास रास्ते हैं, ठीक है, वेज है, फाइव वेज पॉसिबल वेज है। कौन सा कौन सा? एक तो cutting down use of fossil fuel, fossil fuel के यूज़ को हमको कम करना होगा। Improving efficiency of energy uses, energy uses का जो एफिशिएंसी है उसको इंक्रीज करना होगा। डिफॉरेस्टेशन को रिड्यूस करना होगा। प्लांटिंग ट्रीज प्लांट करना होगा ज़्यादा से ज़्यादा। जो ग्रोथ ऑफ ह्यूमन पॉपुलेशन है उसको भी कम करना होगा। अब क्या है, ओजोन डिप्लेशन इन स्ट्रेटोस्फीयर। सिर्फ और सिर्फ क्या है, आठ नौ दस और सिर्फ ग्यारह पेज है, ठीक है, और सिर्फ ग्यारह पेज हो ही हो चुका है बस। Ozone depletion in the stratosphere क्या है, दो तरह के ओजोन होते हैं, बैड ओजोन होते हैं, गुड ओजोन होते हैं। ट्रोपोस्फियर और स्ट्रेटोस्फियर दो तरह के होते हैं, ठीक है। गुड ओजोन जो होते हैं वो हमें यूवी रे से प्रोटेक्ट करते हैं, यूवी रेडिएशन से। डॉब्सन से हम मेजर करते हैं, किससे, डॉब्सन से। The thickness of the ozone in a column of air from a ground to the top of the atmosphere is measured in terms, terms of Dobson. इतना सारा याद रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये याद रखना डॉब्सन यूनिट में हम ओजोन लेयर के थिकनेस को मेजर करते हैं, ठीक है। अब ये देखो, ये एक अच्छा पॉइंट है। Although the ozone depletion is occurring widely in the atmosphere, the depletion is particularly marked over the Antarctic region. जो अंटार्कटिक रीजन है, अंटार्कटिक एरिया है अंटार्कटिका का, वहाँ पर आइस, बड़े बड़े आइस के जो चाई होते हैं वो वहाँ पर रहते हैं, आइस ब्लॉक्स, ठीक है। वहाँ पर रेडिएशन बहुत ही कम होता है, ओजोन वहाँ पर एक टाइम था जब बहुत ही थिक था वहाँ पर, ठीक है। सीधा किरणें गिरती है, बर्फ़ है, रिफ्लेक्ट हो जाती है, ठीक है। लेकिन एक टाइम के बाद क्या हुआ, जो ओजोन है, ओजोन लेयर बहुत ही थिन हो गया, होल नज़र आने लगे, उसे हम ओजोन होल कहते हैं, ठीक है। जब कोई कहीं पर भी अगर ओजोन का लेयर थिन हो जाए बहुत ही ज़्यादा तो उस, उसका हम ओजोन होल कहते हैं, ठीक है, होने लगा। उससे क्या हुआ, द फॉर्मेशन ऑफ, उससे क्या हुआ, उससे क्या होगा, उससे होगा जो आइस ब्लॉक्स जो है वो पिघलने लगा। आइस ब्लॉक्स अगर पिघलेगा तो सी वाटर का लेवल बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगा। सी वाटर का लेवल अगर इंक्रीज होगा, जो कोस्टल एरियाज है हर एक कंट्री का, वो पानी के नीचे चला जाएगा, और साइंटिस्ट का यही डर है, ठीक है। The formation of large layer of thin ozone layer commonly called as ozone hole. मैंने बता दिया, थिन लेयर जब हो जाता है तो उसको हम ओजोन होल कहते हैं। यूवीबी के वजह से स्नो ब्लाइंडनेस होता है, सिर्फ ये याद रखना। ये क्या होता है, इन्फ्लामेशन ऑफ कॉर्निया होता है, कॉर्निया का इन्फ्लामेशन होता है, ठीक है। यूवीबी के वजह से स्नो ब्लाइंडनेस होता है। ये देखो अंटार्कटिक रीजन है, ओजोन होल, ओजोन लेयर जो है थिन हो गया है, ये दिखा रहा है यहाँ पर। ये देखो आइस ब्लॉक्स पिघल रहे हैं कैसे, देख रहे हो। ये मैंने पिक्चर आप लोगों के लिए लेकर मैं आया हूँ।
एक घंटा हो गया क्या? एक घंटा और एक घंटा पंद्रह मिनट के आसपास होने जा रहा है। चलो अब इसको देखते हैं, पेज नंबर फोर्टी वन और सिर्फ सेवन पेजेस है, बस हो ही गया। चलो थोड़ा सा और। Degradation by improper resources utilization and maintenance क्या है? दो पॉइंट है, soil erosion and water logging and soil salinity. Soil erosion and deforestation, deforestation जो है मेन पर्पस होते हैं, ठीक है। सॉइल इरोजन किसकी वजह से होता है? Over cultivation, unrestricted grazing, deforestation and poor, poor क्या, पुअर ये क्या लिखा है, पुअर प्रैक्टिस, ये छोड़ दो, ठीक है, ये छोड़ दो। चारों चीज़ों की वजह से होता है। Water logging and soil salinity. Water logging draws salt to the surface of the soil. Water logging क्या, जम जाता है वाटर कहीं पर जम जाएगा तो क्या होगा, जो सॉल्ट है उसको सरफेस में लेकर आएगा, ठीक है, सॉइल सरफेस में उसको लेकर आएगा, वो क्या होगा, डिपॉजिट होना स्टार्ट होगा अर्थ थिन कास्ट के, और वो क्या होगा, लैंड सरफेस में जम जाएगा, ठीक है। सॉल्ट इंक्रीज हो गया, सैलिनिटी वो इंक्रीज हो जाएगा। डैमेज करेगा किन का, एग्रीकल्चर का। एग्रीकल्चर को पूरी तरह से डैमेज करेगा। उस मिट्टी में फिर कभी भी, फिर कभी भी नहीं चांस होगा, लेकिन उसको फिर बनाना पड़ेगा मिट्टी को। उस मिट्टी में करीब करीब दस साल बारह साल कोई भी एग्रीकल्चर के, एग्रीकल्चर बेस्ड वर्क ही नहीं होगा वहाँ पर। दस बारह साल उसको यूँ ही छोड़ कर रखना पड़ता है, ठीक है। उस, उसका ट्रीटमेंट यही है, फिर नेचुरली वो सही हो जाता है मिट्टी। अब आ, अब आ जाते हैं डिफॉरेस्टेशन में। डिफॉरेस्टेशन क्या है? Deforestation is the conversion of forested areas to non forested areas. कहीं पर पहले फॉरेस्ट था, अब वहाँ पर फॉरेस्ट नहीं है, काट कर उसको साफ कर दिया, उसको डिफॉरेस्टेशन कहते हैं, ठीक है। Almost forty percent forest have been lost in the tropics compare to only one percent in the temperate region. समझ गए? सिर्फ वैल्यू को याद रखना है, यहाँ पर फोर्टी परसेंट है, वन परसेंट है टेम्परेट रीजन में, और ट्रॉपिक रीजन में फोर्टी परसेंट, याद रखना सिर्फ वैल्यू को। In the twentieth century forest cover thirty percent of the land of India. कितना? ट्वेंटी सेंचुरी याद रखना, इंडिया के लैंड के थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट क्या था जो है फॉरेस्ट कवर था, ठीक है। लेकिन सेंचुरी के आखिर तक, एंड ऑफ द सेंचुरी, वो कितना हुआ? Twenty one point five four percent. कितना हुआ? Twenty one point five four percent.
जहाँ की whereas the National Forest Policy 1988, ये याद रखना, नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी 1988 में हुआ था, ठीक है, of India has recommended 30% forest cover for the plains. 30% forest जो प्लेन एरियाज है, जिसको हम बंगाली में समतल भूमि कहते हैं, प्लेन एरियाज है वो 33%, और जो पहाड़ी इलाका हिली एरियाज जो है, हिल्स है, उसमें 67% कवर होना चाहिए, ठीक है, लेकिन है 21.54%। Slash and burn agriculture, jhum cultivation क्या होता है? कुछ फार्मर्स होते हैं, क्या करते हैं, कहीं पर गया, फॉरेस्ट था वहाँ पर, उसको काट कर जला दिया फॉरेस्ट को, ठीक है, वहाँ पर चाष करने लगा, फार्म एग्रीकल्चर करने लगा, काम करने लगा, फार्मिंग करने लगा। 2-3 साल तक वहाँ पर काम किया, फिर क्या हुआ, हो गई नॉन नेचुरल बात है, मिट्टी का जो सॉइल का जो न्यूट्रिएंट क्वालिटी था वो कम हो गया, तो फिर एग्रीकल्चर का जो अमाउंट, जो फूड प्रोडक्शन का जो अमाउंट था वो भी कम हो जाएगा। उस जगह को छोड़कर दूसरी जगह चला गया, दूसरी जगह फिर वहाँ का फॉरेस्ट काट के वहाँ पर फार्मिंग करने लगा। फार्मिंग क्या, आ, हाँ फार्मिंग करने लगा। क्या हुआ, यहाँ पर तो फॉरेस्ट था, कट वहाँ पर वो काट दिया उन्होंने, उनको काट के उनको बर्न कर दिया, फिर वहाँ पर चाष करने लगा, आ, खेती करने लगा वहाँ पर, लेकिन वहाँ पर जो न्यूट्रिएंट क्वालिटी है मिट्टी का कम हो गया, इसीलिए उस जगह को छोड़कर दूसरी जगह फिर चला गया। इसको कहते हैं झूम कल्टीवेशन, झूम चाष बंगाली में। तो इस जगह पे क्या हुआ, नेचुरली एक साल दो साल फिर से वहाँ पर फॉरेस्ट हो जाए हो गया, और क्या हुआ, जो मिट्टी का जो न्यूट्रिएंट क्वालिटी है वो नेचुरली फिर से इंक्रीज हो गया, ठीक है। दूसरी जगह ऐसे होता है, फिर कुछ साल बाद वहाँ पर आके फिर वहाँ फॉरेस्ट को काट के फिर जो है खेती करने लगे उन लोग। इसको कहते हैं झूम कल्टीवेशन। नॉर्थ ईस्ट स्टेट में इंडिया के ये देखे जाते हैं, नॉर्थ ईस्ट स्टेट में has also contents has also contribute to deforestation हो गई, क्योंकि फॉरेस्ट को काट के उन्होंने पहले चाष किया, खेती किया, फिर जगह को छोड़कर दूसरी जगह फिर फॉरेस्ट को काट कर वहाँ पर खेती करने लगा, फिर कुछ साल बाद लौट के फिर यहाँ के जो फॉरेस्ट पे हो गए थे उनको फिर से काट के खेती करने लगा। डिफॉरेस्टेशन ही तो हो रहा है कंट्रीब्यूट। इफेक्ट क्या क्या होता है, एटमॉस्फेयर में सी ओ टू इंक्रीज होगा, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है तो सी, सी ओ टू तो इंक्रीज होगा। सॉइल इरोजन, पहले वहाँ पर जो था फॉरेस्ट था, अब फॉरेस्ट नहीं है, सॉइल इरोजन हो गया, और बायोडाइवर्सिटी एंड हैबिटेट लॉस तो ऑब्वियसली हो ही रहा है।
रिफॉरेस्टेशन क्या है? रिफॉरेस्टेशन एक नेचुरल प्रोसेस है। कोई भी डिफॉरेस्टेड एरिया को अगर आप छोड़ दोगे नेचुरली वहाँ पर फिर से प्लांट आ जाएंगे, ठीक है, रिफॉरेस्टेशन हो जाएगा। आप वहाँ पर अगर कोई भी ट्री अगर प्लांट करते हो तो क्या करते हो, कंट्रीब्यूट करते हो रिफॉरेस्टेशन में, उसको इंक्रीज करते हो। अगर वहाँ पर रिफॉरेस्टेशन फॉरेस्टेशन होने में दो साल लगता, अभी मान लो एक साल लगेगा रिफॉरेस्टेशन में, अब उसको इंक्रीज कर रहे हो। We can speed up by planting trees, reforestation को हम स्पीड अप कर सकते हैं, ठीक है। Case study of people's participation in the conservation of forest, ये हमारा आज का लास्ट का टॉपिक है। टोटल थ्री पार्ट्स है इसका, ठीक है। पहले ये सब सुन लो, स्टोरी की तरह सुन लो। जोधपुर का एक किंग था, राजस्थान में जोधपुर नाम का एक जगह है, उसका किंग था, वो खुद का एक पैलेस बनाना चाहता था। कितना? 1731 में। उसने उसका एक मिनिस्टर को वहाँ पर भेजा लकड़ी के लिए, फॉरेस्ट के जो वुड है उसके लिए। लेकिन वो मिनिस्टर क्या हुआ, इनहिबिटेड हुआ। किसके द्वारा? बिश्नोई, एक संप्रदाय वहाँ पर होता है बिश्नोई, उनके द्वारा। उनमें से एक ब्रेव वोमेन था, नाम था उनका अमृता देवी। उन्होंने ट्री को जकड़ लिया, यानी कि हग कर, हग, हगिंग कर लिया, एक tree, hugging a tree, and king's man cut her before cutting the tree. And जो राजा के जो आदमी थे, किंग का जो आदमी थे, उन्होंने ट्री को काटने से पहले ही उनको ही काट दिया, ठीक है। तब से क्या हुआ, गवर्नमेंट ने एक अवार्ड चालू किया। क्या नाम था उस अवार्ड का? Amrita Devi Bishnoi wild life protection award, ठीक है, ऐसा उन्होंने चालू किया। ये एक जो था एक स्टोरी था सिर्फ, ठीक है। सिर्फ क्या याद रखना, बिश्नोई याद रखना, ये जो है 1731 को याद रखना, और ये अमृता देवी इनका जो नाम है ये याद रखना, ठीक है। ये तीनों चीज़ याद रखना सिर्फ। उसके बाद क्या आया था, उसके बाद आया था चिपको मूवमेंट। बंगाली में क्या कहते हैं, चिपको आंदोलन इसको कहते हैं, ठीक है। गढ़वाल हिमालय का, हिमालय का एक गढ़वाल इलाका है, वहाँ पर हुआ था। कितने, कब हुआ था, सेवेंटी, नाइनटीन सेवेंटी फोर में, ठीक है। जो लोकल वुमेन थे उन्होंने इनॉर्मस ब्रेवरी शो किया था उस दौरान, प्रोटेक्टिंग ट्रीज, ट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए, from the axe of contractors by hugging them. उनको ट्रीज को जकड़ लिया था। क्या अगर उनको काटना होगा तो पहले हमको मारना होगा, फिर आप उनको काट सकोगे, ऐसा, ठीक है। चलो अब आ जाता है जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट। इसको हम शॉर्ट फॉर्म में क्या कहते हैं, जे एफ एम। 1980 में ये प्रीवियस ईयर में आ चुका है, वी वी आई है, ठीक है। वी वी आई से अच्छा है, मैं यहाँ पर पी वाई क्यू लिख देता हूँ, हमको अच्छे से याद रहेगा। 1980 में जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट हुआ था और ये ईयर प्रीवियस ईयर में आ चुका है। इस चैप्टर में प्रीवियस जो डेट्स है, ईयर्स है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखना पड़ेगा।
जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट आपसे शॉर्ट में सुन लो क्या है। जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट क्या किया जाता है, कोई भी फॉरेस्ट है उसके आसपास के एरिया में जो भी लोकल पीपल होते हैं उनको जो है एक दायित्व, दायित्व दिया जाता है। किस काम के लिए, जो फॉरेस्ट है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, प्रोटेक्ट एंड उसका मै, उसको मैनेज करने, प्रॉपर मैनेज करने के लिए फॉरेस्ट को। उससे उन लोगों को क्या लाभ मिलता है, जो फॉरेस्ट का जो भी चीज़ है, हनी है, वैक्स है, रबर है, वो सारी चीज़ वो लोग यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। और उसके द्वारा क्या होता है, फॉरेस्ट भी अच्छे से प्रोटेक्ट हुआ, मैनेज हुआ, एंड जो लोकल पीपल है उनको भी कुछ काम मिल गया, ठीक है। दोनों तरह से लाभ है इसके लिए। तो पढ़ लो, जो लोकल पीपल है प्रोटेक्ट करते हैं, मैनेज करते हैं फॉरेस्ट को and get benefit with various forest products like, तो मैंने बता दिया। नोट्स पे ये है, यहाँ पर ये ढक गया है, ठीक है, सिर्फ निकल नोट्स पे है। आ, जैसे कि गम हो गया, रबर हो गया। एंड, एंड क्या होता है, जो फॉरेस्ट होता है उसको कंजर्व होता है एक सस्टेनेबल मैनर में। सस्टेनेबल मैनर, एनसीईआरटी का ये जो है ये टर्म है सस्टेनेबल मैनर, सस्टेनेबल वे बोलो, सस्टेनेबल मैनर भी कह सकते हो, उसमें ये कंजर्व होता है फॉरेस्ट, ठीक है। चलो ख़त्म हो गया, और भी है, चलो ये कुछ पिक्चर है, क्या देखोगे ये सब, चलो ख़त्म हो गया। The end, the, the end. चलो चैप्टर हमारा हो गया दी एंड। एक और लेक्चर कल आएगा, ठीक है, सुबह में, उसमें कुछ एक्सटर्नल पॉइंट्स मैं डिस्कस करूंगा और डेट्स एंड ईयर्स सब मैं डिस्कस कर दूंगा, ठीक है, उस लेक्चर में। बेसिकली यही आपका लास्ट लेक्चर था, चैप्टर आपका ख़त्म हो गया। अब सभी लोगों से मिलते हैं मेरे अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए। अलविदा मेरे दोस्तों, चलो बाय।